नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का BRIGHT AGRO CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग सब्जेक्ट के बारे में, जिसमें अपने कोर्स है protected cultivation and secondary agriculture. आज उस सब्जेक्ट के बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं और अपन चर्चा करेंगे इसके गेस पेपर के बारे में, इसमें आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में और इसके साथ ही इसकी क्लासेस, नोट्स, पेपर सॉल्यूशन आपके लिए कहां पर अवेलेबल होगा, इसके बारे में भी अपन क्या करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं। और अपन जो मटेरियल की बात कर रहे हैं, लगभग पांच घंटे का मटेरियल है। पांच घंटे में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकते हो आप। अगर इस सब्जेक्ट को आप पांच घंटे भी देते हो तो आप आराम से बढ़िया नंबरों से इसको पास कर सकते हो, क्योंकि देखते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स के ये सब्जेक्ट बैक है। अगर इसको अच्छे तरीके से आपको क्लियर करनी है तो ये क्लास एंड तक देख लेना। इसके बाद में जो जो मैं मटेरियल आपको बताता हूं, अपन कम मटेरियल पढ़ेंगे पर अच्छा मटेरियल अगर पढ़ेंगे तो अच्छे नंबरों से अपनी बैक निकलेगी। तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना। गेस पेपर वगैरह, इसकी डेफिनेशंस, जो टिप्पणी के जो क्वेश्चंस है, इनके बारे में चर्चा करेंगे। इसके बाद में जो अपना मटेरियल है, क्लासेस और भी है, दो घंटे की लगभग क्लास है, उसके बारे में भी अपन चर्चा करेंगे। सबसे पहले अपन चलते हैं आगे की ओर। सबसे पहले मैं बता देता हूं इसके complete topic wise syllabus, complete topic wise syllabus की ये वीडियो है, यूट्यूब पर मिल जाएगी। कहां पर मिल जाएगी? यूट्यूब पर मिल जाएगी, अपने ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी। सर्च कर लेना एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग 321 protected cultivation and secondary agriculture marathon class आपकी आ जाएगी, बाय BRIGHT AGRO CLASSES कर देना, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की ये सब्जेक्ट आ जाएगी। या आप प्ले लिस्ट में भी इसको चेक कर सकते हो, जिसमें टॉपिक वाइज सभी टॉपिकों की है, और वो भी एक आवर और उनचालीस मिनट, आराम से दो घंटे क्लास आप ले सकते हो। और दो घंटे में कंप्लीट मटेरियल आपको जो मैं क्वेश्चंस बताऊंगा, ये क्वेश्चंस भी लगभग वहां पर इजी लैंग्वेज में क्या करवाए जाएंगे, क्लियर करवाए जाएंगे। सबसे पहले अपन चलते हैं एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की डेफिनेशंस के बारे में कि डेफिनेशंस कौन-कौन सी पूछी जा सकती है। तो सबसे पहले तो यही पूछा जाएगा protectedcultivation के बारे में। किसके बारे में पूछा जाएगा? protectedcultivation। साथियों, protectedcultivation क्या होती है? protectedcultivation होती है जैसे एक तो है अपने खुले इन्वायरमेंट में अपन खेती करते हैं, एक होती है ग्रीन हाउस में, वहां पर कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट होता है उसमें अपन खेती करते हैं। तो ग्रीन हाउस में जो कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में जो खेती करते हैं ना, उसको protectedcultivation के नाम से जाना जाता है। एक है ग्रीन हाउस इफेक्ट, जो ग्रीन हाउस गैसें हैं, ये ग्रीन हाउस गैसें क्या करती है साथियों, ग्रीन हाउस गैसें जानते हो क्या कौन कौन सी होती है, सी ओ टू वगैरह, मे-, मेथेन वगैरह। ये क्या करती है, ये जो अपनी ओजोन की परत है इसको क्या करती है, नष्ट करती है। इससे टेम्परेचर हाई होता है, ग्लोबल वार्मिंग होता है, उसको ग्रीन हाउस इफेक्ट के नाम से जाना जाता है। इसके बाद में है मटेरियल हेडिंग।
हैंडलिंग, मतलब इसमें है कोई भी मटेरियल या कोई भी गुड गुड्स है, कोई भी वस्तुएं हैं, उसको वन पैलेस से अनदर पैलेस पर ट्रांसफर करने के लिए मटेरियल हैंडलिंग का प्रयोग किया जाता है। अब इसको आप उस दो घंटे की क्लास में देखोगे ना तो इसमें डायग्राम के थ्रू भी आपको समझाया गया है कि किस प्रकार से एक स्थान से दूसरे स्थान पर उस मटेरियल को या गुड्स को ले जाया जाता है। नेक्स्ट डेफिनेशन आ जाएगी वेंटिलेशन इन ग्रीन हाउस। अब भाई साहब ये जो ग्रीन हाउस है, ग्रीन हाउस चारों तरफ से क्या होता है, पैक होता है। अब पैक होता है तो अंदर से अंदर की जो एयर है और बाहर की जो एयर है, मतलब अंदर की को बाहर भेजने के लिए, मतलब अंदर जो गर्म है या ठंडी है उसको बाहर भेजने के लिए, बाहर के अंदर लाने के लिए जो गैसों का जो आदान प्रदान होता है उसको किस नाम से जाना जाता है, वेंटिलेशन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद में आता है आगे की ओर secondary agriculture. Secondary agriculture क्या होता है साथियों, जैसे अपने पास में रॉ मटेरियल होता है, रॉ मटेरियल को अपन आगे क्या करते हैं, उसका अन्य रूप बदल देते हैं, वो किसके अंतर्गत आता है साथियों, secondary agriculture के अंतर्गत। फिर आता है ड्राइंग मैकेनिज्म, मतलब जो भी एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स वगैरह है उनको सुखाने की जो प्रक्रिया है वो आ जाएगी ड्राइंग मैकेनिज्म में। एक बार क्लास लेना आप, कंप्लीट मटेरियल आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएगा, ये जो जितने भी पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ। इसके अलावा पूरा सिलेबस समझाया जाएगा, पर इनको बहुत अच्छे तरीके से डायग्राम के थ्रू समझाया गया है उस क्लास में। इसके बाद में है ड्राइंग और डिहाइड्रेशन में आपको अंतर पूछा जाएगा। इसके साथ ही सोलर ड्राइंग और ग्रीन हाउस ड्राइंग में आपको अंतर पूछा जाएगा। सोलर ड्राइंग क्या होता है साथियों, जैसे अपने पास में कोई भी प्रोडक्ट है एग्रीकल्चर के, अपन उनको सूर्य की धूप में जब उनको सुखाते हैं ना तो वो सोलर ड्राइंग होता है। वो कैसा होता है, नेचुरल होता है। एक होता है कि ग्रीन हाउस के अंदर ही ड्राइंग का सिस्टम लगा होता है, वो कैसा होता है, फॉर्स्ड होता है, मतलब ये नेचुरल ड्राइंग सिस्टम होता है, ये कैसा होता है, फॉर्स्ड। तो एक तो ग्रीन हाउस के अंदर और एक सोलर ड्राइंग, इन दोनों में अंतर। इसके बाद में wet basis and dry basis moisture content के बीच में अंतर पूछा जाएगा, और ये कन्वेयर्स और एलिवेटर के मध्य क्या पूछा जाएगा, अंतर पूछा जाएगा। ये कौन से टॉपिक का है, मटेरियल हैंडलिंग के टॉपिक का है चौथा अंतर, सही, जो कि डायग्राम के रूप में आपको समझाया गया है। इसके बाद में है डिस्क्रिप्शन, मतलब आपको टिप्पणी किस किस में पूछी जा सकती है। साथियों एक हमेशा ध्यान रखना, कॉमर्शियल ग्रेन ड्रायर में से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, चाहे वो टिप्पणी का आए चाहे बड़ा क्वेश्चन आए। कॉमर्शियल ग्रेन ड्रायर अलग अलग प्रकार के होते हैं, उसमें मेनली अगर बात करें एक तो फ्लूडाइज्ड होता है, एक रिसर्कुलेटरी होता है। एक कौन सा होता है रिसर्कुलेटरी, और एक कौन सा होता है फ्लूडाइज्ड। इन दोनों के बारे में विशेष तौर से ध्यान रखना स्केच के साथ में। इसके बाद में है नेक्स्ट सोलर ड्रायर। क्या आ जाता है साथियों, सोलर ड्रायर। सोलर ड्रायर क्या होता है, वही मैंने बताया कि सूर्य की धूप से अपन जो भी एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स की जो नमी है उसको बाहर निकालते हैं, उसको किस नाम से जानते हैं, उसको जानते हैं साथियों अपन सोलर ड्रायर के नाम से। इसके बाद में नेक्स्ट अपने आता है material required for green house, मतलब ग्रीन हाउस के लिए कौन कौन सा, एक तो ट्रेडिशनल होता है, ट्रेडिशनल या जो ग्रीन हाउस है, जैसे ग्रीन हाउस बनाने में क्या क्या मटेरियल रिक्वायर्ड होता है, पाँच मटेरियल टोटल रिक्वायर्ड होते हैं। बढ़िया तरीके से उस अपना जो वीडियो है उसमें समझाया गया है कि पाँच मटेरियल रिक्वायर्ड होते हैं, किसके लिए रिक्वायर्ड होते हैं साथियों, ये जो अपन ग्रीन हाउस बनाते हैं उसके लिए ढांचा वगैरह और ऊपर, ऊपर उसको अगर कवर करना है तो कवरिंग मटेरियल और भी अनेक चीजें हैं। वो पाँच मटेरियल किसके लिए चाहिए, ग्रीन हाउस के लिए चाहिए, तो उनको आपको याद करना है। इसके बाद में अपन चलते हैं आगे की ओर, लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन सबसे पहला पूछा जाएगा कि ग्रीन हाउस में इरिगेशन मेथड, ग्रीन हाउस में इरिगेशन मेथड कौन कौन से यूज में लेते हैं, ये आपको पूछा जाएगा। तो ग्रीन हाउस में कौन कौन से मेथड्स लेते हैं यूज में, इनको डायग्राम के थ्रू आपको समझाया गया है और उनका डिटेल्ड वर्णन भी है उसमें। इसके बाद में अपन चलते हैं आगे की ओर, क्लीनिंग और ग्रेडिंग, मतलब ग्रेडिंग। क्लीनिंग क्या होता है साथियों, कोई भी एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स है उसमें जो भी, जो भी उसमें अशुद्धियाँ हैं उसको क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। ग्रेडिंग क्या होता है, जैसे अपने पास में आम है, उनको साइज के आधार पर क्या कर देते हैं, अलग कर देते हैं। क्या कर देते हैं, अलग कर देते हैं उनके गुणों के आधार पर, प्रॉपर्टीज के आधार पर उनको क्या कर देते हैं, अलग अलग कर देते हैं। उनका भाव इससे क्या मिलता है, अच्छा मिलता है। भाव क्या मिलता है, अच्छा मिलता है। ये अपने क्या हो जाता है साथियों, ग्रेडिंग हो जाता है। और ग्रेडिंग में रोटरी टाइप का जो एयर क्लीनर होता है वो आपको अच्छे से पढ़ना है। इसके बाद में है हीटिंग और कूलिंग सिस्टम। आप सभी को पता है गर्मियों में ग्रीन हाउस को ठंडा रखने के लिए कूलिंग सिस्टम का यूज करते हैं और सर्दियों में गर्म रखने के लिए हीटिंग सिस्टम का क्या करते हैं, यूज करते हैं। ग्रीन हाउस को गर्मियों में तो क्या रखना है, ठंडा रखना है, और सर्दियों में क्या रखना है, गर्म रखना है। तो इसके लिए कूलिंग और हीटिंग सिस्टम का यूज करते हैं, उसको आपको याद रखना है। इसके बाद में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, ग्रीन हाउस का क्लासिफिकेशन, ये भी आपको बहुत अच्छे से वहां पर समझाया गया है। साइज और शेप के आधार पर मोस्टली आप क्या रखना, याद रखना। इसके बाद में आता है scope and importance of protected cultivation, protected cultivation and जो अपने secondary agriculture है, इसका स्कोप और इम्पोर्टेंस देखना है, मतलब इसका क्या महत्व है, क्या भविष्य है। इसके साथ ही लो टनल, लो टनल क्या होता है आपने देखा होगा साथियों, जैसे ये अपनी कोई पंक्ति है, अब इस पर क्या होता है साथियों, उस पर एक प्रकार का मिनी इजराइल के रूप, मतलब मिनी ग्रीन हाउस के रूप में वो कवर होती है। इस प्रकार से वहां पर क्या लगा होता है, ढांचा लगा होता है। इस ढांचे पर अलग अलग रो का अलग अलग होता है और इस पर ऊपर क्या लगा होगा, कवरिंग मटेरियल लगा होगा और वो ओनली एक रो पर ही होता है, तो इसको लो टनल के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? लो टनल के नाम से। जब आप वीडियो देखोगे तो उसमें डायग्राम के थ्रू आपको बताया जाएगा कि लो टनल क्या होता है। इसके बाद में है कि आपको उस क्लास की पीडीएफ, उस क्लास की पीडीएफ और पेपर सॉल्यूशन की अगर पीडीएफ देखनी है तो क्या करना है, सबसे पहले ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या इन नंबरों पर मैसेज कर देना 8690596638। इन नंबरों पर आपको क्या कर देना है, मैसेज कर देना है, आपको लिंक मिल जाएगी। सबसे पहले डाउनलोड करना है, फिर अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना है और फिर क्लिक करना है, कॉर्नर पे थ्री लाइन आ जाएगी, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में फ्री मटेरियल लिखा होगा, उस पर क्लिक करना है। वहां पर एक थर्ड ईयर के सेकंड सेमेस्टर के नाम से फोल्डर है, उसमें अवेलेबल होगा। साथियों आई होप आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। अगर ऐसी ही क्लास आपको लगातार चाहिए तो अपने साथियों को शेयर करना, अधिक से अधिक इस पर सपोर्ट दिखाना। और ऐसे ही सभी सेमेस्टरों की क्लासेस आ रही है, इसके साथ ही अपने ऐप पर लगभग मटेरियल अवेलेबल है, तो अगर किसी भी सब्जेक्ट वगैरह में बैक वगैरह है तो इन नंबरों पर आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। अब अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत साथियों।